आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार कुर्क की गई हैं देखी हमारी एक खास रिपोर्ट सांसाथ अफजाल अंसारी की साढ़े बारा करोड की संपत्ती कुर्क लखनाव में गाज़े पूर पुलिस ने की कारेवाई गैंगिस्टर एक्ट के तहत हुई कारेवाई सत्तर करोड की संपत्ती जप अफजाल के खिलाफ तरज हैं काई मुकद में उत्रप्रदेश में माफिया मुक्तार अंसारी पर लगातार शिकंजा कस्ता जा रहा है उनके और उनके परिवार पर एक के बाद एक कारेवाई हो रही मुक्तार के सांसाथ भाई अवजाल अंसारी की संपत्ति कुर्क की गई मुक्तार अंसारी और उनके परिवार के लोगों की मुश्किले कम होने की बजाए आए दिन एक एक कर पढ़ती जा रही है गई तलब है कि मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ने माफिया और संवड़ित गिरोग के खिलाफ सक्ती से निपटने के निर्देश दिये हैं इसी क्रम में बीते शुक्रवार को गाजीपुर्ट जिले की पुलिस में लखनव पहुच कर डाली बाग में तिलकमार्ग इस्थित गाजीपुर्ग से बसपास अंसर्थ वमुक्तार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी की साढ़े बारा करोण की संपत्ती को बता दे कि अंसारी के नाम करोणों की कीमत का बंगला बनवाया था और उपित ने 6700 वर्ग फीट में इस बंगले को बनवाया था गाजीपुर्ग पुलिस ने कोठी के बाहर डुगडुगी पिटवा कर कुर्ग की कारिवाई पूरी गाजीपुर्ग पुलिस में साल 2007 में दर्ज पिस्टर एक्ट के एक मामले के तहट यूसुफपुर्म महमुदाबाद गाजीपुर्ग निवासी अफजाल अंसारी की संपत्ति कुट की जिसको लेकर पुलिस अधिक्षक रोहन पी बोत्रे ने बताया कि उन्होंने बताया कि मुक्तार अंसारी की चितने भी सायोगी है उनको भीव चिनहित किया जा रहा है। उनके आने वाले समय में ऐसे लोगों की अधिक से अधिक संपत्ती जब्ट करने की कारिवाई की जाएगी। बता दे कि अफजाल अंसारी पर को साथ मुकदमे दर्ज हैं। जसमें गाजीपूर में मुकदमे दर्ज हैं और चंदौली चंपद में एक मुकदमा दर्ज है। हैं यह प्रॉपर्टी अफजाल अंसारी इनकी पत्री के नाम पे जो है वो धर्ज है、 और उनके ऊपर कई सारे अपरानयमाब्स, मुकदमे जाएगा。 दर असल प्ल्स कारिवाई की जानकारी पहले से सांसत अफजाल अंसारी की पतनी फरहप और उसकी बेटी को मिल गई थी और पुलिस के पहुचने के पहले ही सांसत की बेटी डाली बाग बंगले पर पहुची वहां से कार और अपना पालतु कुट्टा लेकर चली गन्दे इस बात की पुश्टी पुलिस पूश्टाश में नोकर के परिवारी जनों ने की बाद में हजरत गजठाने और गाजीपुर पुलिस की सेयों के टीम अफजाल अंसारी की नाम पर दज बंगले पर पहुची इस दोरान बंगले में नोकर का परिवार मौजूद था पुलिस ने बारा बंकी के रहने वाले नोकर को अपना सा निकालने का मौका दिया इसके बाद चार घंटे तक चली कारिवाई में बंगले के अंदर वा बाहर सभी दर्वाजों पर ताला वसील बंदी की कारिवाई की गए तो वहीं पुलिस ने कुरकी के समंद में नोटिस भी चस्पा कर दिया है फिलाल अब देखना ये होगा कि अब देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार